नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, ये मेरा अपराजिता का प्लांट है, जो कि मैंने बीज से अभी कुछ दिन पहले ही ग्रो किया है। तो काफ़ी अच्छी इसकी ग्रोथ हुई है और इस पर फूल आने लग गए हैं। तो वाइट वाला अपराजिता मेरे पास पहले नहीं था, इसी बार मैंने इसे अपने गार्डन में ऐड किया है। तो इस पर फ्लावर्स अब आने लगे हैं तो बहुत ही खुशी हो रही है, देखकर भी बहुत सुंदर लग रहे हैं ये वाइट। ब्लू कलर जो है वो मेरे पास पहले है और ये बिल्कुल छोटे से पोट में लगाया है मैंने, जिसमें कि ये ग्रो हो चुका है। अपराजिता पहले मैं नर्सरी से लाई थी तो मेरा गर्मियों में ख़राब हो चुका था, लेकिन मैंने कुछ उसके बीज बचा लिए थे, उसी से अब ये नया प्लांट बनाया है। लेकिन आज का जो मेरा वीडियो है वो अपराजिता के ऊपर नहीं है। अभी इन दिनों में देखिए, हमारे जो गार्डन में बारिश के बाद से क्या है, पत्तों वगैरह पे कुछ ऐसे निशान से बनने लगे हैं और मिलीबग्स वगैरह है, इनका भी काफ़ी अटैक हो गया है। और जो पत्तों के आसपास या पौधे पर है जाले नुमा कुछ ऐसे जाल सा दिखाई देने लगा है। तो गुलाब का प्लांट है, वैसे तो ये काफ़ी अच्छा चल रहा है। देखिए बटन रोज़ आज इसमें एक गुलाब खिला भी है, लेकिन इस पर भी क्या है, कुछ जाले से जैसे पता नहीं मकड़ी के जैसे या कुछ ऐसे बनने लग गए हैं। और जो है अब कलियों में भी मुझे इस तरह से दिखाई दे रहा है कि कुछ कलियाँ पूरी अच्छे से नहीं बन रही है। तो इसके लिए आज मैं अपने प्लांट्स पर स्प्रे बनाकर घरेलू जो है हमारा वही करूँगी, तो वही वीडियो आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। देखिए ये है हमारे किचन में से निकला हुआ मीठा सोडा या खाने वाला सोडा जो भी बोलते हैं। और ये मैंने लिया है एक शैम्पू। तो शैम्पू की जगह आप अगर लिक्विड सोप है तो वो भी ले सकते हैं। तो जो मीठा सोडा है ये बहुत ही अच्छा हमारे पौधों पर काम करेगा, जैसे कीड़े वगैरह, चींटे वगैरह, कुछ भी मिलीबग्स वगैरह है वो इससे दूर भागेंगे। तो एक लीटर की बोतल में मैंने एक से डेढ़ चम्मच वो डाला है और थोड़ा सा इसमें शैम्पू डालूंगी। इससे क्या होगा, इनकी स्मेल से ही जो छोटे मोटे कीड़े वगैरह है वो दूर हो जाएंगे। अगर पौधों पर ज़्यादा कोई अटैक हो कीड़े का या मिलीबग्स का तो हम नीम ऑयल का स्प्रे भी कर सकते हैं। लेकिन मैं जैसे अभी एक सप्ताह में दो बार इसका स्प्रे करूँगी तो ये काफ़ी हद तक हमें हमारे प्लांट से छुटकारा मिलेगा, जो भी चींटे वगैरह हैं उनसे या मिलीबग्स वगैरह हैं इनसे, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा ऑर्गेनिक जो पेस्टिसाइड वो बन करके तैयार होगा और ये कोई नुकसान भी नहीं करता। बस हमें इसमें खाने वाला सोडा लेना है जो हम अपने किचन में काम में लेते हैं वो, यानी मीठा सोडा या आपके यहाँ पर जो भी बोला जाता है वो। तो इसे अच्छे से मैं अपने सारे ही प्लांट पर स्प्रे करूँगी। इसके बहुत अच्छे रिज़ल्ट रहते हैं और मैं इसको अपने गार्डन में यूज़ भी करती रहती हूँ, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं। तो इस तरह से पत्तों के आसपास, पीछे, आगे सब जगह हमें इसका स्प्रे करना है ताकि छोटी मोटी कोई बीमारी वगैरह भी वो इससे दूर हो जाएगी। और ये बारिश के बाद हमें अपने प्लांट्स पर करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखिए ये है मोगरे का प्लांट, तो इसके भी कुछ पत्तों के आगे पीछे निशान से बन गए हैं तो इस पर भी मैं थोड़ा सा ये स्प्रे कर दूँगी। गुड़हल का प्लांट है, यहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा मिली बग्स हो रहे हैं। तो बस यही मैंने आज गार्डन में काम किया है। तो फ्रेंड्स, बस यही था मेरा छोटा सा वीडियो। कुछ भी हेल्पफुल लगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।